Hello friends, welcome back to my channel Divya Help Kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से आप अपनी स्किन का कलर फेयर कैसे कर सकते हो और बहुत ही ज़्यादा गंदगी को कैसे हटा सकते हैं अपनी स्किन से, वो बताऊंगी। तो आप इस रेमेडी को हाथ पैरों पे और डायरेक्टली आप इसको चेहरे पे भी ट्राई कर सकते हो। बहुत ही अच्छे रिजल्ट देगा और आपको एक टाइम में इतने अच्छे रिजल्ट देगा कि आप इसको बार बार ट्राई करोगे। तो मैं आपको तो एक बार पर्सनली इसको रिकमेंड करूँगी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। गर्मियों के लिए बेस्ट रेमेडी है और अभी बहुत ही ज़्यादा शादियों के सीज़न भी चल रहे हैं, तो अगर आप शादियों में जा रहे हैं और उससे पहले आप फेशियल करवा रहे हैं तो वो करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत ही कम खर्चे में, बहुत ही कम रुपए में आप अपना फेशियल जैसा ग्लो करवा सकते हो। हाथ पैरों का मैनिक्योर पेडिक्योर आप फ्री में ही करवा सकते हो। बहुत ही आसान तरीके होगा, बिल्कुल कम खर्चा होगा और बहुत ही आसान तरीके से आप हज़ारों रुपए का खर्चा बचा सकते हो होने से। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो सबसे पहले आपको इस तरीके से दो चीज़ें ले लेनी है। ये सबसे पहले मैंने Fair Lovely लिया है। Fair Lovely सभी के घर में अवेलेबल होती है और अवेलेबल नहीं भी है ना तो ये आराम से कोई भी ग्रोसरी स्टोर में मिल जाएगी। आप कोई भी दुकान में जाओगे ना तो Fair Lovely तो ऐसी चीज़ है कि आपको हर दुकान में मिल जाएगी। और ये साथ साथ में मैंने ले लिया चीनी। चीनी ऐसी चीज़ है जो आप हमेशा यूज़ करते ही हो घर में, और नॉर्मली चाय में, खीर में, हम हर चीज़ में इसको यूज़ करते ही हैं चीनी को। तो आपको इस तरीके से चीनी और Fair Lovely ले लेनी है। तो Fair Lovely अभी ना गर्मियों का सीज़न चल रहा है, ठंडियों में तो थोड़ी ये पता है सेट हो जाती है, बट गर्मियों में तो बिल्कुल ये लिक्विड फॉर्म में होती है और बहुत ही आसान तरीके से ये रेमेडी आपको बहुत ही अच्छी तरीके से फेयर स्किन देगी और फर्स्ट अटैम्प्ट में ये बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट भी देगी। तो आपको इस तरीके से Fair Lovely ले लेना। मैंने आप देख सकते हैं ये दो तीन पैकेट इस तरीके से Fair Lovely के ले रखे हैं, बट यूज़ मैं एक ही करने वाली हूँ, एक भी पूरा यूज़ नहीं करूँगी। बहुत ही आसान तरीके से थोड़े से रेमेडी में, थोड़े सी पेस्ट में आपका बहुत ही अच्छे तरीके से फेशियल जैसा ग्लो हो जाएगा। तो आपको इस तरीके से सबसे पहले कटोरी ले लेनी है और Fair Lovely ना फेयर करने में तो मदद करती है, साथ साथ में स्किन में ग्लो भी लेके आती है और ज़्यादातर इंडियंस ना ये यूज़ करते ही हैं। और मुझे जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन में भी आप बताइए कि आप इसको पहले से यूज़ करते हो या नहीं करते Fair Lovely को, क्योंकि नॉर्मली ना विलेज साइड लोग और बहुत ही आराम से ये अर्बन और रूरल एरिया में जितने भी लोग रहते हैं ना यूज़ करते ही होंगे। और बहुत ही आसान तरीके से ये सभी स्किन टोन में सूट भी कर जाती है और बहुत ही ईजी तरीके से आपकी अगर डार्क स्किन है तो लाइट स्किन बना देगी, टेम्प्रेरी ये लाइट स्किन बना देती है फर्स्ट अटैम्प्ट नहीं। बट अगर आप इसको रेगुलर यूज़ करते हो मेरी तरीके से तो आपको बहुत ही आसान तरीके से गंदगी तो निकलेगी स्किन से, साथ साथ में आपकी स्किन फेयर भी होगी। तो मैंने ना थोड़ा सा पेस्ट इस तरीके से निकाल लिया था Fair Lovely का। तो अब आपको इसमें डाल देना है चीनी। चीनी आपको पता है कि बहुत ही अच्छी तरीके से टोनर की हेल्प करता है, टोनर का काम करता है और बहुत ही आसान तरीके से टैनिंग रिमूव करता है। ये रिंकल्स और ये साथ साथ में आपकी एंटी रिंकल्स भी रिमूव करता है, डेड स्किन को भी ख़त्म करता है ये। तो चीनी आप देख सकते हो मैंने आधी चम्मच के लगभग चीनी ली और आधी चम्मच के लगभग, आधे से थोड़ी सी कम चम्मच के लगभग मैंने Fair Lovely का पेस्ट लिया था। तो इन दोनों ही चीज़ों को अच्छी तरीके से कर लेना है मिक्स।
तो आपको दोनों ही चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। जब आप इसको मिक्स करोगे ना, थोड़ा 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 ये ना आपको दाने दिखेंगे चीनी के, तो आपको इतना भी मिक्स नहीं करना है कि इसको बिल्कुल पेस्ट बना दो, ये नहीं करना है। अगर मैं ऐसा होता था तो मैं आपको पाउडर ही डालने के लिए बोलती, बट इस तरीके से थोड़ा सा आपको चीनी के क्रिस्टल भी रखने हैं, वो हमारे बहुत ही आसान तरीके से स्क्रबिंग में काम करेंगे जब आप इसको अप्लाई करोगे तब। तो दोनों ही चीज़ों को अच्छे तरीके से कर लेना है मिक्स। तो आप ये देख सकते हो दोनों चीज़ें मिक्स हो चुकी है और क्रिस्टल फॉर्म में ही है अभी चीनी। तो आपको इसी तरीके से चीनी को रखना है। और अब इसमें डालेंगे हम लेमन। तो लेमन मैं आपको दिखा देती हूँ आपको किस तरीके के लेने हैं और किस तरीके के नहीं लेने। तो सबसे पहले इस तरीके से मैंने नॉर्मली देसी नींबू लिए हैं, तो मैं आपको अभी बता देती हूँ फ़र्क क्या नींबू आपको लेना है स्किन के लिए और क्या नहीं लेना है। तो जो ग्रीन कलर के नींबू है ना, वो आपको नहीं लेना है इस तरीके से। इसका आप चाहे तो नींबू पानी बना सकते हो, इसको नींबू की चाय में यूज़ कर सकते हो, बट आपको ना स्किन के लिए तो आपको केवल पीला नींबू लेना है, मतलब येलो नींबू लेना है। नींबू जब भी आप लेते हो ना, चाहे हाथ पैरों के मैनिक्योर पेडिक्योर के लिए लो, चाहे चाहे आप चेहरे के लिए लो, तो आपको बिल्कुल पका हुआ नींबू ही लेना है। तो ये मैंने नींबू लिया इस तरीके से, जो ग्रीन कलर के नींबू थे ना मैंने हटा दिए हैं, और ये जो येलो वाला पका हुआ नींबू था ना वो लिया है मैंने। तो अब आधा नींबू का रस इसमें ऐड करेंगे। और नींबू जिसकी भी एलर्जी करता है वो इसको स्किप कर सकता है। इसकी जगह आप ना कच्चा दूध भी ले सकते हो, बट अगर आपके नींबू सूट नहीं करता है तो आप ये ले सकते हो। नींबू सूट करता है तो आपको नींबू ही लेना है, क्योंकि नींबू बहुत ही आसान तरीके से टैनिंग रिमूव करता है। अगर आपके सनस्ट्रोक की वजह से टैनिंग आ रही है तो नींबू फर्स्ट अटैम्प्ट में बिल्कुल ख़त्म कर देगा। साथ साथ में ये ना आपकी डेड स्किन को भी रिमूव करता है और बहुत ही अच्छी तरीके से स्किन को फेयर करता है। मैं आपको ये नहीं बोल रही हूँ आपको ज़्यादा नींबू लेना है, नींबू अगर आप कम क्वांटिटी में और बिल्कुल सही मात्रा में आप लेते हो ना तभी ये फ़ायदा करता है, क्योंकि ऐसी चीज़ें ना ये लिक्विड फॉर्म में होता है और सबसे ज़्यादा तो एसिडिक होता है। तो एसिडिक चीज़ें अगर आप सही मात्रा में लेते हो तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से स्किन को फ़ायदा करता है, बट अगर आपने ज़्यादा ले लिया तो वो फिर नुकसान भी करता है। तो मैं आपको इसीलिए मैंने आधा नींबू लिया था, वो भी बिल्कुल छोटा सा नींबू था, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो अब नींबू का जब भी आप डालोगे ना, और इसका रस तो आपको बाद में मिक्स करना है, जो जूस है पल्प है उसको तो आपको बाद में मिक्स करना है इस पल्प में। बट मैं आपको बताती हूँ जब भी आप नींबू डालते हो ना तो ये इसका जो टेक्सचर है ना पहले लिक्विड फॉर्म में था, आपने खुद देखा था, और अब ये थोड़ा आपको दिख रहा हो तो मैं अभी आपको मैं नहीं बता सकती कि आपको दिख रहा है या नहीं दिख रहा। ये जो लिक्विड फॉर्म में अभी जो है वो पनीर के जैसा लग रहा होगा आपको। जब भी इसमें नींबू आप डाल के मिक्स करते हो ना Fair Lovely में, तो उसका जो टेक्सचर है ना वो पनीर जैसा हो जाता है, बिल्कुल क्रीमी क्रीमी हो जाता है। लिक्विड फॉर्म को ट्रांसफ़र करके ये थोड़ा सा सॉलिड में हो जाता है, बट ये थोड़ा जैसे पनीर होता है ना सॉफ्ट सॉफ्ट उस तरीके से हो जाता है। तो अभी तो रेमेडी बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हो चुकी है। तो मैं आपको अप्लाई करना है बता देती हूँ। तो आप चाहो तो इसको 5 मिनट के लिए फ्रिज में भी रख सकते हो, क्योंकि ठंडी आप लगाओगे ना जितनी रेमेडी गर्मियों में तो वो तो बहुत ही अच्छी रहेगी। तो इस तरीके से मैंने नॉर्मली फेस पे आप देख सकते हो तो अभी कुछ भी नहीं लगाया और स्किन बहुत ही ज़्यादा डल हो रही है। तो अब मैंने ये ट्राई कर लेती हूँ और आपको दिखा देती हूँ इसके इंस्टेंट रिजल्ट ही। तो मैंने ब्रश ले लिया और सबसे पहले तो आप अभी मैंने आपको पहले ही बता दिया, मैंने जो ये पेस्ट है उसको भी मैंने फ्रिज में रखा था। तो इस तरीके से ना ये थोड़ा सा इस तरीके से सेट भी हो चुका है। तो अब आपको लगा लेना है पूरी स्किन पे। बहुत ही ईजी तरीके से फेयर स्किन देता है। साथ साथ में अगर आपने इसको यूज़ कर लिया ना डेली तो आपकी स्किन बहुत ही अच्छी तरीके से साफ़ होगी और सुथरी होगी। तो इस तरीके से आपको अच्छी तरीके से लगा लेना है।
तो इस तरीके से ना मैं आराम से लगा लूँगी। तो मैंने लगा लिया, अभी देख सकते हो। तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है, आपको बिल्कुल भी बोलना नहीं है, कोई भी रिएक्शन नहीं देना है चेहरे पे जब आप इसको लगाओ तब। तो अब ना क्या किया मैंने, फिर सबसे पहले तो पूरे पेस्ट को लगा लिया था चेहरे पे और अब मैं मसाज कर रही हूँ। मसाज भी बहुत ही ज़्यादा मेन होता है, क्योंकि क्या होता है ना, सब लोग बना लेते हो, लगा भी लेते हैं, बट रिज़ल्ट नहीं आते हैं। बट आपको ना कुछ भी रिएक्शन नहीं देना है। तो इस तरीके से आपको रखना है। बहुत ही ईजी तरीके से ये रेमेडी बनके तैयार होती है। साथ साथ में अभी ना आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है, आपको हंसना भी नहीं है बिल्कुल भी। बट अभी इस तरीके से आप देख सकते हो मैं थोड़ा सा इस तरीके से रिएक्शन दे रही हूँ, बट आपको वो भी नहीं देना, बिल्कुल आपको साइलेंट रहना है और बहुत ही आसान तरीके से इसकी मसाजिंग करनी है। मसाजिंग क्या करनी है, सर्कुलर मोशन में करनी है आपको। चाहे तो आप आलू ले सकते हो, क्योंकि आलू में स्टार्च अवेलेबल होता है और स्टार्च हमारी स्किन के वो टाइट बनाते हैं और रिंकल्स ख़त्म करते हैं। बट अभी मेरी ऐसे कोई रिंकल्स विंकल्स है ही नहीं, इसीलिए मैंने नॉर्मली ना देसी हाथों से ही कर लिया है मसाज। और फिर मैंने बीस मिनट के बाद रखने के बाद चेहरे को धुल लिया था। तो आप खुद देख सकते हो कितना अच्छा ग्लो आया और कितनी ज़्यादा अच्छी स्किन लग रही है। तो आपको कोई फेशियल करवाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको ट्राई कर सकते हो। और आपको हफ्ते में दो बार ट्राई करना है, आप नहाने से पहले कर सकते हो या रात को कर ले कर सकते हो सोने से पहले। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, thank.